अब हम बात करेंगे Organization of Literature Review. अमूमन स्टूडेंट्स के जहन में ये अंडरस्टैंडिंग है कि Literature Review शायद आज से पहले होने वाली रिसर्चेस को सिंथेसाइज करने का नाम है। बिल्कुल है, लेकिन ये पूरी दास्तान नहीं है, ये पूरा Literature Review का स्कोप नहीं है। Literature Review बुनियादी तौर पे तीन एलिमेंट से बनता है। आप जब भी ये चैप्टर लिखेंगे तो उसके तीन हिस्से बनाएंगे। उसका पहला हिस्सा जो है वो आपकी स्टडी के वेरिएबल्स को एक्सप्लेन करने के लिए होगा। मसलन आपके टाइटल में फ़र्ज़ कर लें ये इफ़ेक्ट की स्टडी है तो उसके अंदर एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा कम अज़ कम और एक डिपेंडेंट वेरिएबल भी होगा, या इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। अगर रिलेशनशिप की स्टडी है तब भी कम अज़ कम दो वेरिएबल पाए जाएंगे और दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो उन वेरिएबल्स के मीनिंग क्या हैं, ख़ास तौर पे देखिए सोशल साइंसेज़ में। सोशल साइंसेज़ में आप कोई भी वेरिएबल उठा लें उसके एक से ज़्यादा मतलब है। आप लिटरेचर पढ़ना शुरू करते हैं तो वो लिटरेचर आपको फर्दर कंफ्यूज कर देता है कि आप तो इस लफ्ज़ को, मसलन मोटिवेशन को ले लीजिए, तो आपके जहन में मोटिवेशन के एक मीनिंग है। जब आप लिटरेचर पढ़ना शुरू करते हैं तो वो कहता है नहीं ये तो दो तरह की होती है, इंट्रिंसिक भी होती है, एक्सट्रिंसिक भी होती है। और फिर जब आप उनको पढ़ना शुरू करते हैं तो उसकी जो मीनिंग बयान किए जाते हैं, जो स्कोप बयान किया जाता है, वो एट टाइम्स उससे बहुत डिफरेंट होता है जो आपने पढ़ा होता है। अच्छा, वो सारी चीज़ें गलत नहीं होती, मुख्तलिफ़ किताबें उनको अपने अपने ज़ाविये से एक्सप्लेन करती हैं। तो जब तक मैं सोशल साइंसेस पर्टिकुलरली जो है इनकी रिसर्च में हर दफ़ा मुझे अपने वेरिएबल्स का को बयान करना पड़ता है। वो करने के लिए ज़रूरी है कि मैं पहले अपने Literature Review के चैप्टर में ये बता पाऊँ कि इनमें से हर एक वेरिएबल को लिटरेचर कितने डिफरेंट मानों में इस्तेमाल करता है, कौन कौन से इंडिकेटर्स इन वेरिएबल्स के साथ जुड़े हुए होते हैं, और फिर उनमें से सिलेक्ट कर सकूं कि कौन से वेरिएबल्स मैं इस स्टडी में इस्तेमाल करूंगा, यानी अपने वेरिएबल के कौन से इंडिकेटर्स हैं जो मैं इस रिसर्च में इस्तेमाल करूंगा और उसकी क्या वजह है कि बाकियों को नहीं करूंगा। मसलन एक कॉमन अप्रोच ये है कि आप यूजुअली आर्गू करते हैं कि जी मैंने मोटिवेशन को मुख्तलिफ़ जगहों से पढ़ा और मुख्तलिफ़ लोग इसको यूं यूं डिफ़ाइन करते हैं, इन तमाम की डेफिनेशंस में ये कॉमन बातें हैं और चंद ये बातें हैं जिन पे ये एक दूसरे से एग्री नहीं करते, तो मैं इनकी मुश्तरक बातों को लेके इस कंस्ट्रक्ट को डिफ़ाइन करता हूँ। तो ये एक तरीका हो सकता है, और भी तरीके हो सकते हैं। सो आपने वेरिएबल्स को एक्सप्लेन करना।
और इस नतीजे पे पहुंचना कि आप अपनी रिसर्च में इस वेरिएबल को किस माने में इस्तेमाल करेंगे, ये जो चीज़ है, ये एक्सप्लेनेशन, ये आपकी एक्सप्लेनेशन है जो आपके रिव्यू ऑफ लिटरेचर का पहला सेक्शन होगा। दूसरे सेक्शन में आप उसकी थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन पे बात करते हैं कि आप फ़र्ज़ कर लीजिए कोई इफ़ेक्ट की स्टडी कर रहे हैं, कोई रिलेशनशिप की स्टडी कर रहे हैं, कोई कंपैरेटिव स्टडी कर रहे हैं, तो इन आपके गिवन वेरिएबल्स में रिलेशन होता है, लॉजिकली होना दुरुस्त है, ये बात आपको किसी ना किसी थ्योरी के ज़रिए से, जो ऑलरेडी इस्टेब्लिश थ्योरीज हैं आपके सब्जेक्ट की, जो मुख्तलिफ वेरिएबल्स के दरमियान कॉजेशंस को एक्सप्लेन करती हैं, वहाँ से पता चलेगा। तो दूसरा सेक्शन जो आप Literature Review के चैप्टर में लिखते हैं वो थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन है आपकी स्टडी की। आप किन थीरीज़ के ज़रिए आपने ये इन्फर किया कि जो फिनोमेना आप देखने जा रहे हैं वो देखना लॉजिकल है। और तीसरा हिस्सा आपके Literature Review के चैप्टर का सिंथेसिस ऑफ प्रीवियस रिसर्च पे है। ये वो हिस्सा है जिसको अमूमन तौर पे हम कुल समझते हैं। हम समझते हैं कि ये कर लें तो Literature Review हो गया। असल में ऊपर वाले दो सेक्शन ना बनाए जाएं तो Literature Review का चैप्टर मुकम्मल नहीं होता। तो तीसरा सेक्शन वही है कि आप इससे पहले आपके प्रपोज्ड मौजू पे जिस पे आप रिसर्च कर रहे हैं, उस मौजू पे कौन कौन सी रिसर्चेस कंटेम्प्रेरी दौर में, आज के दौर में हुई हैं, उनकी फाइंडिंग्स को देखना, उनके मेथड्स को देखना, उनके टूल्स को देखना, उनके एनालिसिस को देखना, ये तमाम काम आप जब करते हैं तो हम कहते हैं कि आप इससे पहले इस मौजू पे होने वाली रिसर्च का सिंथेसिस बयान कर रहे हैं। तो ये तीन डिस्टिंक्ट सेक्शंस हैं जी आपके Literature Review के चैप्टर के। इन तीनों को आप लिखते हैं तो इससे Literature Review का चैप्टर बनता है। अमूमन ये पूछा जाता है जी कि Literature Review कितना होना चाहिए चैप्टर। देखिए, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट लाइन तो बताई नहीं जा सकती, लेकिन एक गाइडिंग प्रिंसिपल अमूमन जो लिखा हुआ मिलता है या अपने असातिज़ा से मिलता है ये है कि ये one third of the total size of your thesis. अगर आप सौ सफ़े का थीसिस लिख रहे हैं तो आपका Literature Review का चैप्टर उसके वन थर्ड यानी कि तैंतीस सफ़ों से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, या लगभग इसी तरह पच्चीस से तीस सफ़ों के दरमियान आप बना सकते हैं। हम Literature Review को थीसिस का वॉल्यूम बढ़ाने या कम करने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। हमने इस सेक्शन की अफादियत आपसे पहले ज़िक्र की, उस अफादियत को इंश्योर करने के लिए चैप्टर लिखा जाता है और उसको अफादियत को हासिल करने के लिए इस चैप्टर के स्ट्रक्चर में ये तीन बातें जो आपके सामने नज़र आ रही हैं, आप इन तीन सेक्शंस में इसको तरतीब देंगे तो ये अपने मकसद को आप हासिल कर पाएंगे।